नमस्कार, स्वागत है आप सबका आपके अपने मसाला किचन में। आज हम बना रहे हैं मटर का निमोना। इस सीज़न में मीठे मीठे मटर आना शुरू हो गए हैं, तो ऐसे में मटर का निमोना बनाना तो बनता ही है। तो हम सबसे पहले आलू को फ्राई करेंगे और फिर इसकी तैयारी करेंगे। आलू को हमने छील दिया है, उसे इस तरीके से काट लीजिए। इसे बना रही हूँ मैं सरसों के ऑयल में, आप घी में भी बना सकते हैं, पर इसे रिफाइंड में ना बनाएँ। तो सबसे पहले मैंने एक सर्विंग स्पून ऑयल ले लिया है। हमारे घर में उड़द दाल की या मूंग दाल की बड़ी होती है, इसे इस निमोने में ज़रूर डालना चाहिए, इससे स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ता है। तो मेरे पास ये दो तीन बड़ियाँ हैं, इसे हम पहले फ्राई कर लेते हैं। ये बड़ियाँ फ्राई हो चुकी हैं, इसे हम निकाल लेते हैं। आप या तो दो बड़े आलू ले लीजिए या चार छोटे। मैंने इन आलूओं को छोटा-छोटा काट लिया है। इन्हें हम फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब हमारे पास है हरा धनिया। वैसे अगर आपको इस टाइम में जो फूल वाला धनिया आता है वो ले लें तो बहुत अच्छी खुशबू आती है, पर जो भी धनिया आपको मिल जाए। हरा लहसुन अगर आप खाते हैं तो हरा लहसुन लीजिए, नहीं तो सूखा लहसुन भी ले सकते हैं और हटा भी सकते हैं। हरी मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए, अदरक लीजिए, इन सब की एक चटनी सी बना लीजिए। अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और धनिया की मैंने पेस्ट बना ली है, ये एक तरफ रखते हैं। अब है मेन चीज़ हमारे पास मटर। ये मटर बहुत बढ़िया मीठे आ गए हैं, तो वही मटर चाहिए होते हैं खास निमोने के लिए। तो हमने इन सारे मटर को धो के रखा हुआ है, थोड़े से मटर बचा लेते हैं, बाकी मटर को ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखिए मटर को हमने इस तरीके से दरदरा पीस लिया है। आलू हमारे सिक चुके हैं और 80% करीब सॉफ्ट भी हो चुके हैं। इन्हें हम निकाल लेते हैं। अभी हम इसी ऑयल में मटर को सेकेंगे। ये सेकना बहुत ज़रूरी है। मटर अगर सिके हुए होंगे तो इस निमोने का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। मीडियम फ्लेम पे इसे धीरे-धीरे पूरा सेक लीजिए, पूरा पानी नहीं होना चाहिए इस मटर के अंदर।
ये देखिए, मटर अच्छे से भुन रहे हैं और इसका जो पूरा मॉइस्चर, जो पानी अंदर होता है ना सब्ज़ी का, वो पूरा ही सूखना चाहिए, तभी इसमें बहुत अच्छा स्वाद आएगा। एक दो मिनट और लगेगा, ऐसे हम अच्छे से भून लेते हैं। ये देखिए, अब मटर नीचे से लग रहे हैं क्योंकि इतना अच्छे से वो सिक चुके हैं। अब कोई भी पानी नहीं है इसके अंदर, इस मटर को हम निकाल लेते हैं। अभी इसी पैन में थोड़ा सा ऑयल और डालना पड़ेगा। इसमें डालेंगे हम एक तेज़ पत्ता, एक सूखी साबुत लाल मिर्च, आधा चम्मच जीरा और वन फोर्थ टीस्पून हींग। गैस की फ्लेम से स्लो रखें। इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब ये जो पेस्ट बना रखी थी उसे हम डाल दें। इस पेस्ट के साथ जो हमारे पास थोड़े कच्चे मटर जो हमने साबुत बचाए थे उसे भी डाल देते हैं। अब ये मेरे पास जो तली हुई वड़ी है, चाहे तो हम इन्हें ऐसे ही डाल दें, लेकिन मैं इसे थोड़ी तोड़ के डालती हूँ जिससे सबको खाने को मिले और इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाए। अब ये जो मैंने तोड़ के वड़ियाँ रखी हैं, इन्हें हम डाल देते हैं। दो टमाटर लिए मैंने काट के, उन्हें डाल देती हूँ। ये सब एक साथ पकने चाहिए। इसे मैंने कवर कर दिया था। अब हम इसमें डाल देते हैं ये जो आलू जो हमने फ्राई कर रखे थे। अब इसमें मसाले डाल रही हूँ मैं, थोड़ा सा धनिया पाउडर। वैसे धनिया हमने हरा डाला हुआ है, आप चाहें तो हटा भी सकते हैं। लाल मिर्च भी हमने हरी डाली है, कई लोग डालते ही नहीं है लाल मिर्च, कई लोग पसंद करते हैं। ये आपकी चॉइस है, आप अपने हिसाब से कर सकते हो। थोड़ा सा डाल रहे हैं हम गरम मसाला और स्वाद अनुसार डालेंगे हम नमक। अब यहाँ पर जो हमने मटर को भून के रखा था उसे डाल देते हैं। ये मटर पूरे खिले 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 हो गए हैं, ये बहुत अच्छी बात है। इस तरीके से ही मटर को पकाना चाहिए। अब वापस मटर के साथ ही भून लेते हैं। अब हमने इसे भून लिया है, अब हम पानी डालते हैं। इसमें हमने अच्छे से पानी डाला है, एक से डेढ़ ग्लास, जिसमें आराम से पके और सारी सब्जियों में सारे मसालों का फ्लेवर आ जाए।
निमोने का जो कलर होता है इसी तरीके से ग्रीन कलर ही होता है, क्योंकि मटर को हमने पीस लिया है। मटर करीब मैंने 300 से 350 ग्राम करीब लिए थे मटर। अब इसे मीडियम फ्लेम करके ढक देते हैं। लीजिए, मटर का नमूना बनकर तैयार हुआ है। इसे 5-7 मिनट के लिए मैंने अच्छे से स्लो गैस पे ढक कर पकाया है। आलू भी सॉफ्ट हो चुका है और मटर भी, तो ये बहुत ही बढ़िया है। और इसकी ग्रेवी भी, इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ठीक है। इसी तरीके से हम रोटी, पराठे, चावल के साथ खा सकते हैं। अब हम गैस बंद करके इसे डिश आउट करते हैं। तो इस तरीके से वड़ी को भी हमने तोड़ के डाला है तो उसका भी बहुत ही बढ़िया अमेजिंग सा फ्लेवर इस ग्रेवी के अंदर आ गया है, जिससे हमें बहुत अच्छा लग रहा है। तो इस तरीके से बन के तैयार हुआ है। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद है तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और आप हमारे इंस्टाग्राम और फेसबुक को भी ज़रूर फॉलो करें।